तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आ, दो पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं स्टोरी के, INDIA की स्टोरी सुन रहे हैं हम यहाँ पर। डेफिनेटली ब्रिटिशर्स के आने के टाइम पर भारत की स्थिति परिस्थिति क्या थी उसके बारे में यहाँ पे जान रहे हैं हम, है ना। तो बहुत चिल मूड में रहे और आराम से इसको सुने, ठीक है, फ्री माइंड से, और बहुत सारे चीजें यहाँ से आप लेकर के जाओगे, बहुत सी नॉलेज, ठीक है। तो अब आज का तो क्या बताऊं, एक कहानी है छोटी सी। यहाँ पर बहादुर शाह जफर है, ये बोल रहे हैं कि अरे भैया रुक जाओ, सब कहाँ जा रहे हो। इधर राजपूत कह रहे हैं हम तो अलग बनाएगा, इधर बोल रहे हैं रंजीत सिंह हम भी, इधर बोलते हैं ये नवाब हम भी और मराठा हम भी, ठीक है। I am not claiming anything historical and authenticity of any of the photos here, okay, ठीक है। तो ये मैंने एक फन पार्ट के लिए बनाई थी, राइट। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे बेसिकली कि किस तरीके से मुगल साम्राज्य से छोटे-छोटे टुकड़े होते चले गए, है ना, और सब राज्य इंडिपेंडेंट हो गए। किस तरीके से राजपूत सिख हुए, मराठा हुए, निजाम हुए, है ना, ये सब अलग हो गए थे। तो इसके बारे में हम यहाँ पे जानेंगे। वो कारण हम जान रहे थे कि किस तरीके से मुगल साम्राज्य, इतने बड़े राजा थे, इतने बड़े बादशाह थे, इतने बड़े देश के, किस तरीके से मिट्टी में मिल गए। आ, देखो हालत देखो इनकी बेचारे की, ठीक है, ठीक है। तो, अ, यस, तो हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया था। काफी सारी चीज हमने देखी थी, दो पार्ट हुए, दो, दो बार मैंने कहानी सुनाने की कोशिश करी है, आप सबने उनको देखा भी होगा, नहीं देखा तो देख लो, है ना, पहले उसको देख लो फिर इस पे आ जाना, ठीक। तो शिफ्टिंग एलिजियंस ऑफ the जमींदार, लेकिन इसके पहले थोड़ी सी पृष्ठभूमि, है ना, थोड़ा सा आपको बता दूं मैं क्या चल रहा था। देखो दो तरीके से हिस्टोरियंस बोलते हैं, वैसे बोलते हैं कि भैया अंपायर तो गिरा, लेकिन इसके, इसके पीछे दो मत के क्या है, दो फैक्टर्स हैं एक्चुअली। एक तो अंपायर से रिलेटेड हो सकता है, दूसरा रीजन से रिलेटेड, आसपास क्या चल रहा था, है ना। तो अंपायर से रिलेटेड क्या हो सकता है, खुद सोचो आप, बैठे बैठे खुद सोचो। इंटरनल स्ट्रक्चर खराब होगा, है ना, इनकैपेबल रूलर आया आगे जाकर के, बिल्कुल आए जी ऐसा, बिल्कुल हमको पता है, हमने देखा है कितने जबरदस्त जबरदस्त यहाँ पर रूलर्स आए इसके बाद, ठीक है, सब देखा ना, बहादुर शाह फर्स्ट, जादर शाह फर्रुख सैयद, रफीउद्दरजात, रफीउद्दौला, है ना, Mohammad Shah, Ahmad Shah, Alamgir first, Alamgir second, Shahjahan third, Shah Alam second, Akbar second and then Bahadur Shah second, ये सब हम देखते चले गए। तो अंपायर रिलेटेड चीजें हुई, फिर रीजन रिलेटेड चीजें हुई। औरंगजेब आया, औरंगजेब के बाद से टूटना बिखरना स्टार्ट हो गए। वो तो बहुत से ऐसे, अ, वो लोग थे जैसे कि, अ, कम्युनिटी, जैसे कि सिख हुए, मराठा हुए, राजपूत हुए, इनमें इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो पूरे मुगल अंपायर को उखाड़ के फेंक दे, ऐसा भी नहीं था, है ना। हालांकि वो रेजिस्ट करते थे, वो रेजिस्ट करते थे अपनी अपनी टेरिटरीज में कि हम जो है हम इंडिपेंडेंट, इस तरीके से बोलते थे, राइट। तो ये हमेशा से, अ, डिबेट रही है कि अगर कैपेबल रूलर आता कोई मुगल साम्राज्य में औरंगजेब के बाद तो शायद नहीं टूटता, लेकिन ये तो डिबेटेबल क्वेश्चन है ना, टूटा तो टूटा ही, डिसइंटीग्रेशन हुआ बुरी तरह, फाइनली तबाह।
है ना। तो क्या देख रहे हैं हम, अब देखेंगे हम कि कौन कौन से ऐसे कारण रहे हैं, है ना। अ, हमने एक्सटर्नल देखे थे, फिर इंटरनल्स में हमने सबसे पहले देखे थे कि वीक रूलर है। सेकंड, जो जमींदार हैं उनका एलिजियंस शिफ्ट हो चुका था, तो उसके बारे में हमको यहाँ पे जानना है, तो वो जानेंगे हम। देखो जमींदार इसमें क्या, एक तो जमींदार थे और एक दूसरे नोबल्स, है ना। तो ये किस तरीके से थे ये मैं आपको बताऊंगा, बहुत ही सिंपल है, सुन लो। अब, अ, जब मैं बोलता हूँ एलिजियंस, यानी कि अब उनकी अथॉरिटी किस तरीके से टूटती चली गई और किस तरीके से अपना जो है ये फेस करते हैं दूसरी, अ, अथॉरिटीज की तरफ। कौन? ये लोग जमींदार। देखो दो तरीके की चीजें थी, स्टेट पावर, स्टेट की जो पावर थी उसके अंदर दो तरीके के लोग थे मिडाइवल में, एक तो जमींदार हुआ करते थे और नोबल्स, है ना। तो नोबल्स तो परिवार के लोग, आसपास रिश्तेदारी, है ना, राजा। जमींदार वो होते थे जो एक्चुअली रेवेन्यू कलेक्ट करते थे। राजा मुगल बादशाह इनको अधिकार दे देता था कि है ना भाई जाओ तुम जो है ये जमीन का टुकड़ा तुम्हारा, ये जमींदार तुम्हारी, ये हेरिडेटरी है, यानी कि तुम, अ, तुम्हारे बाद तुम्हारे बच्चे को मिल जाएंगे, उसके बाद उसके बच्चे को मिल जाएंगे, है ना, इस तरीके से। तो इनको रायास बोला जाता, राजास बोला जाता, ठाकुर, खूत, देशमुख, ये सब इनको बोला जाता था क्योंकि ये रिवेन्यू कलेक्ट करके लाते थे। इंपॉर्टेंट पार्ट थे, पिलर, पिलर थे पूरे साम्राज्य के, है ना। अब जब पैसे आएंगे, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन सब मिलेगा, है ना, सोल्जर्स को मेंटेन कर सकेंगे, सैलरी देंगे उनकी, ये तभी। औरंगजेब के टाइम पे क्या हो गया था, ये जो जमींदार थे बेसिकली मुगल्स ने क्या किया, ये चाहते थे कि जमींदारों को काट दिया जाए और सीधा पीजेंट्स के पास जाए हम और उनसे जो है वो हाथ मिला ले, ताकि ये मीडिएटर्स के तौर पर ये जो काम कर रहे हैं ना ये खत्म हो जाए, ठीक। ये इन्होंने सोचा। कौन? मुगल बादशाह और ये मुगल एडमिनिस्ट्रेशन सीधा गया किसके पास? पीजेंट्स के पास। तो ये इससे नाराज हो गए। अब जमींदार तो उस औरंगजेब के जस्ट, अ, टाइम पे ही जो है बहुत पावरफुल और इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंशियल हो चुके थे, राइट। सो, अ, अब इन जमींदार ने क्या किया, बहुत से लोकल जमींदार ने क्या किया, मुगल बादशाह की तरफ एलिजेंस ना करके दूसरी जगह, यानी कि दूसरी जो पावर, पावरफुल क्लासेस थी ना अंपायर के अंदर ही, उनको थोड़ा सा एडवांटेज देना स्टार्ट कर दिया, है ना। तो और अंपायर उल्टा क्या हो रहा था, वीक हो ही तो रहा था ना। तो इसका फायदा उठा करके जो वो लोकल जमींदार थे उनके सपोर्ट से जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स बने ना, उन सबने अपने इंडिपेंडेंस किंगडम्स बढ़ा ली, है ना। और फिर उन, फिर जमींदारों को एलिजेंस उनकी तरफ शिफ्ट हो गया। डेफिनेटली जमींदारों का साथ ही नहीं है तो पैसा नहीं आ सकता एम्पायर के पास, एम्पायर इसी तरह से बर्बाद हो सकता है ना, राइट राइट। अच्छा, नेक्स्ट बात करते हैं जागीरदारी क्राइसिस की। ये भी बड़ा सिंपल है, कोई बड़ी बात नहीं है। देखो अभी समझा देता हूँ इसको, इजीली कर लेंगे, राइट। जागीरदारी क्राइसिस, देखो सबसे पहले क्या होता है, रूल ऑफ द नोबिलिटी क्या है ये? रूल ऑफ द नोबिलिटी ये है सर मैम कि जो राजा थे उस टाइम पे, आ, बादशाह थे, उसने ये सूबेदार बना दिया करते थे, है ना, मुगल के सूबेदार जागीर दे देते थे, मनसब दे देते थे। अब ये कहते थे कि इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है भैया, इसको मेंटेन करो, किस तरह चलाओ, हमें तो पैसे दे देना भैया, रेवेन्यू दे देना, और समय आने पर सेना ले आना आपके लड़ने के लिए हमारे साथ। तो कौन को देते थे? मोस्टली राजपूत रूलर्स देते थे, है ना। उसके बाद सूबेदार थे, मनसबदार थे। तो अ- अकबर के टाइम पे काफी ज्यादा ये हो गया था, और औरंगजेब के टाइम पे भी मैक्सिमम जो दरबारी थे और जो मनसबदार थे वो राजपूत और हिंदू थे, है ना। तो अब क्या हुआ था, कि वहां पे कोर्ट में किस तरीके से म्यूचुअल राइवलरी बढ़ती चली गई, है ना, जेलेसी बढ़ गई लोगों में, कंटेस्ट होने लग गया पावर के लिए। तो उसके अलावा जो सेंट्रल होल्ड था, स्ट्रॉन्ग लीडरशिप थी, वो भी नहीं आ रही थी, राइट। लेटर मुगल्स के टाइम पे कहाँ आ रही थी, मैंने अभी आपको बताया ना किस तरीके से वो रोक रहा है कि रुक जाओ रुक जाओ, नहीं रुक रहे ना किस, किसी भी तरीके से। तो सेंट्रल लीडरशिप नहीं है, प्रेस्टीज नहीं है, वो कम होता जा रहा है एम्पायर, एम्पायर का। तो अंपायर का डिक्लाइन होना तो जायज था, है ना, बिल्कुल एकदम ऑब्वियस, ऑब्वियस सी बात है कि इतनी सारी चीजें अगर दरबार के अंदर चल रही है, समाज के अंदर चल रही है, आपके दरबारी, और उसके अलावा जो, अ, हम बोलते हैं कि जो मनसबदार हैं, सूबेदार हैं, उन सबके भी अपने एम्बिशंस हैं, उन सबको, उन सब, उन सबके रिलेटेड, राइट। तो ये बेसिकली जागीरदारी, अ, क्राइसिस, इसको इसी को बोला जाता है कि ये लोग जो है अब जागीरदार जो है वो, अ, राजा की बात नहीं मानेंगे, बादशाह की बात नहीं मानेंगे और अपनी जा-, जागीर से अलग कर लेंगे, राइट। नेक्स्ट आती है, तो नेक्स्ट बात करेंगे, ये है the rise of regional aspirations. अब सबसे बड़ा, अ, फैक्टर यही है भैया, है ना, साम्राज्य गिर गया, तबाह हो गया, उसका कारण यही है। कहानी में ट्विस्ट जब आता है, जब राजपूत कह देते हैं कि, अ, बेसिकली, अ, मुगल्स के खिलाफ किस तरीके से हो गए थे। लेटर मुगल्स चाहते थे कि वो भी पॉलिसी ऑफ रिकॉन्सिलिएशन, यानी कि मनाने करने का काम करे राजपूत के साथ, लेकिन ये सक, सक, इतनी सक्सेसफुल होती नहीं है, है ना। राजपूत खुश नहीं होते उसकी, उनकी पॉलिसी से जो लेटर मुगल्स की आई थी, तो ये नाराज हो गए किसी, किसी तरीके से। फिर मराठा है, है ना, मराठा लेकर के हम बात करें तो मराठा और इनके फॉर्मिडेबल एनिमी बन गए, है ना। अब ये क्यों? क्योंकि मुगल्स उस टाइम पे चाह रहे थे कि ये महाराष्ट्र तक ही रहे तो ज्यादा बेटर रहेगा, है ना। बाद में जो दो बेसिकली कर ये लेते थे, सरदेशमुखी और चौथ, कौन, ये मराठा पेशवा, है ना। ये चाहते थे कि किसी तरीके से ये जो है इसको लीगल सैंक्शन कर दिया जाए। कौन? ये बादशाह, ये लोग ये चाहते थे। तो मराठा इससे नाराज होंगे? नहीं होंगे, बिल्कुल बिल्कुल होंगे जी, है ना। तो, तो उसके अलावा फिर बाद में मराठा क्या करते हैं, गुजरात, मा-, गुजरात, मालवा, बुंदेलखंड वाले रीजन्स में जाकर के थोड़ा सा अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाते हैं, है ना। ये पावरफुल हो गए। तो राजपूत का भी स्ट्रगल चल रहा है, मराठा का भी स्ट्रगल चल रहा है, तो एडवर्सली अफेक्ट किया इसने मुगल अंपायर को। तो इसी तरीके से ये भी एक कारण बना, राइट। अब नेक्स्ट बात करते हैं ये, अ, जो कि इकोनॉमिक एंड एडमिनिस्ट्रेटिव, अ, प्रॉब्लम्स थी, ये फाइनल ब्लो था बेसिकली, अ, मुगल साम्राज्य के पतन के अंदर। क्या था, देखो जैसे रैंक्स थी ना, जो नंबर्स ऑफ आर्मीज थे उनकी रैंक में थी, उनको काफी ज्यादा इतना बढ़ा दिया गया कि जमीन ही नहीं बची अब जागीरें बांटने के लिए। तो जब, जब भी मनसबदार बनाया जाता था तो उसको जमीन दी जाती थी, जागीर दी जाती थी, वो बची ही नहीं, है ना। औरंगजेब ने जरूर ट्राई किया था ये कि जागीर इस तरीके से कम होगी, जिसको बेजारी बोला गया, अ, और इनकी इनकम बढ़ा दी गई थी बेसिकली, अ, ऑन रिकॉर्ड्स, है ना। उस टाइम पे ये एक चीज, एक चीज की गई थी।
उसके बाद खलीसा लैंड जो कि सरकारी जमीन होती थी उसमें भी रिडक्शन किया गया, ये बांटी गई, है ना। और बहुत सी ऐसी कोई देखो सिग्निफिकेंट काम ही नहीं हुआ इस टाइम पे, ना साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुआ, ना खेती बाड़ी पे ध्यान दिया गया, ना कुछ ऐसा। तो किस तरीके से बढ़ेगी भैया आपकी इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी, नहीं बढ़ सकती ना, है ना। नेक्स्ट बात करते हैं, इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव बहुत से प्रॉब्लम थी इकोनॉमिक, जो कि औरंगजेब के डेथ के बाद ना मल्टीपल मल्टीपल हो गए, बहुत ज्यादा तरीके से बढ़ गए। और जो रूलर थे वो डेफिनेटली वीक थे, इनकॉम्पिटेंट थे और सेंट्रलाइज सिस्टम मेंटेन रख नहीं सके, है ना, तो सब टूट टूट के अलग हो गए। अब बात करते हैं जो राइज ऑफ रीजनल स्टेट्स थे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है आज का हमारा टॉपिक, है ना। ये जबरदस्त है, ये इसको सुनो, बहुत ही इजीली वे में यहाँ पर मैं आपको समझाऊँगा, राइट। अब बात करते हैं जो ये रीजनल स्टेट्स थे, देखो इसमें तीन कैटेगरीज में इनको बेसिकली डिवाइड किया गया है, बड़े सिंपल है, सक्सेसर और एक इंडिपेंडेंट और एक नए। ऐसे स्टेट जो कि सक्सेसर स्टेट रहे हैं, यानी कि वो जो मुगल प्रोविंसेस से टूट करके अलग बने, ठीक है, एम्पायर से टूट के कुछ नया बन गया। इंडिपेंडेंट किंगडम्स वो रहे जो कि डीस्टेबलाइजेशन जब मुगल एम्पायर हुआ तो उससे निकल के एग्जिस्टेंस में आया वो, और नए स्टेट डेफिनेटली, है ना, जो कि रिबेल करके बने डेफिनेटली, है ना, रिबेल जिन्होंने किया। तो कौन कौन आता भैया सक्सेसर स्टेट में, डेफिनेटली कौन कौन आएँगे, सबसे पहले तो आएँगे ये अवध, है ना, उसके बाद बंगाल, एंड फिर ये हमारे, हम बात करते हैं हैदराबाद की, है ना, निजाम। नेक्स्ट बात करते हैं इंडिपेंडेंट किंगडम्स, इंडिपेंडेंट में कौन आएगा, मैसूर, है ना, जो टीपू सुल्तान और हैदर अली के टाइम पे था, केरला और Rajput states. New states, new independent states में कौन कौन था, जैसे कि मराठा हुए, सिख हुए, है ना, उसके अलावा जाट हुए, ये सब इंडिपेंडेंट स्टेट्स के पार्ट थे। तो ये क्लासिफिकेशन जरूर थोड़ा सा, है ना, एक बार देख लेना अच्छे से, याद रखना इसको। अच्छा, इनके इनके अलावा एक और बात बताऊँ आपको, एक और कैटेगरी में आप इनको बांट सकते हो, वो है अनटच्ड स्टेट्स, ठीक है। ये अनटच स्टेट से, अब अनटच स्टेट्स में कौन कौन आएँगे, जो कि मुगल साम्राज्य के टच में भी नहीं थे और ना उन पे इस चीज का कोई इंपैक्ट हुआ। अब ऐसा कौन कौन से थे भैया, वो थे जैसे कि आपके जो आपके साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट का जो पार्ट था, नॉर्थ ईस्ट इंडिया का जो पार्ट था, है ना, तो मुगल्स के दौरान को टच नहीं किया। तो यहाँ पर हम सबसे पहले ले लेते हैं हैदराबाद की बात अगर हम करें तो हैदराबाद में तो सबसे पहले कौन था, हैदराबाद का फाउंडर कौन को माना जाता है, हाँ एक सेकेंड, ये हैदराबाद का फाउंडर माना जाता है निजाम उल मुल्क को, ठीक है। आसफ जहाँ हाउस ऑफ हैदराबाद इसने लेकर के आया था, किलिच खान इसको और बोला जाता था, निजाम उल मुल्क नाम से ये वहाँ का निजाम बना, है ना। तो बेसिकली अब इसके लिए इतना इंपॉर्टेंट है, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट हम बात करेंगे अवध की। देखो अवध का तो ऐसा है ना कि अवध का जो नवाब था अवध का जो नवाब था, sorry for this, sorry sorry absolutely sorry. देखो इसमें अ, अवध का जो नवाब था एबलेस्ट पर्सन था, सादत खान नाम से एक इंडिपेंडेंट प्रिंसिपलिटी बना ली इसने, है ना, राज्य बना लिया। अब क्या नाम, किस नाम से, बुरहानुल मुल्क, बुरहानुल मुल्क नाम से इसने यहाँ पर अपने आप को सिचुएट कर लिया, ठीक है, शिया मुसलमान था। अब क्या हुआ कि बेसिकली सादत खान ने सैयद ब्रदर्स को मराने का भी जो प्लानिंग था उसके अंदर साथ दिया था मुगल बादशाह का, तो इसका बाद में मनसा बढ़ा दिया गया। अब सादत खान ने बाद में सुसाइड कर लिया था, ठीक है, आपको पता है इसने बाद में सुसाइड कर लिया था, क्यों? क्योंकि नादिर शाह ने इसको इतना धमकाया कि और पैसा लाओ और पैसा लाओ कि इसने सुसाइड ही कर लिया, ठीक है, इतना ये बात थी। तो इसी अवध की डायनेस्टी के ही पार्ट, पार्ट थे जो शुजाउद्दौला की हम बात करते हैं, फिर आसफुद्दौला, सादत अली, वाजिद अली, है ना, ये सब हम उन्हीं के बारे में बात करते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं बंगाल। बंगाल भी भैया अपने आप को अलग ही जो है मानता था और उसने अलग इंडिपेंडेंट बना ही लिया था अपने आप को, ठीक, राइट। अब देखो बंगाल की कहानी क्या है। बंगाल की कहानी बहुत सिंपल है। इसका फाउंडर कौन था? मुर्शिद कुली खां। कौन है इसका, इस कौन है इसका फाउंडर? मुर्शिद कुली खां। एंड मुर्शिद कुली खां ने बेसिकली बहुत ही कैपेबल रूलर था। इसने बंगाल को बहुत ही प्रॉस्पेरस स्टेट बना दिया। सत्रह सौ सत्ताईस में इसका जो बेटा था शुजाउद्दीन, है ना, उसने इसको सक्सीड कर लिया। फिर लेटर सरफराज खान ने आ गया, ठीक है। इसी बेसिकली डेप्यूटी गवर्नर जो बिहार का था घेरिया में, उसको इसने बेसिकली हरा करके ही इंडिपेंडेंट रूल स्थापित किया था। एंड इसी की इसी के आगे जो हम बोलते हैं कि वंशज है वही है शुजाउद्दौला, मीर जाफर, है ना, मीर कासिम, फिर मीर जाफर वापस से उसको नवाब बना दिया गया था इस तरीके से, राइट। अच्छा नेक्स्ट बात कर लो ये राजपूत की। राजपूत के, राजपूत में क्या था बेसिकली, इन्होंने एक अलायंस बनाया था अपने इंडिपेंडेंस को रीस्टैब्लिश करने के लिए एटीन सेंचुरी के बाद में। अजीत सिंह को, अजीत सिंह ने क्या किया, एक अलायंस बनाया जय सिंह सेकंड और दुर्गादास राठौड़ के साथ। अब जो जय सिंह सेकंड था ना, वो वही है जिन्होंने जयपुर बसाया था, राइट। अब इनका अलायंस जो है टूट गया, ज्यादा चला नहीं, है ना। तो एक टाइम पे जो बेसिकली राजपूत, पहले मुगल्स ने इन पे अटैक करना चाहा तो वो भी काफी अनसक्सेसफुल रहा क्योंकि कमजोर थे, है ना। तो रा, राजपूत इतने ताकतवर हो गए थे कि एक टाइम पे दिल्ली का जो साउथर्न पार्ट है वहां से लेकर के पूरा वेस्टर्न कोस्ट इन्हीं के कब्जे में था, समझ रहे हो कितने ताकतवर हो गए थे ये भी एक टाइम पे, राइट। फिर बात करते हैं मैसूर की। तो मैसूर की कहानी आप सबको पता है, मैंने काफी बार सुना दी मैसूर की कहानी। वुडियार्स वहां का राजा था, हिंदू राजा, उसका सेनापति था हैदर अली जो कि सैनिक था पहले, और उसने काफी ज्यादा कंट्रोल कर लिया। फिर उसके बेटे टीपू सुल्तान ने कंट्रोल कर लिया यहाँ पर, ठीक। तो इस तरीके से ये चलती है कहानी मैसूर की। फिर केरला, केरला के, केरला में कौन था, एक सेकेंड, केरला की अगर हम बात करते हैं।
केरला की अगर हम बात करें तो वहां पर था मार्तंड वर्मा। मार्तंड वर्मा ने अपना इंडिपेंडेंस स्टेट केरला बना लिया, त्रावणकोर के पास, त्रावणकोर उसकी कैपिटल बना ली, है ना। कन्याकुमारी से कोचिन तक ये रहता था, इसके इसका साम्राज्य था। ऑर्गेनाइज भी कर ली अपनी आर्मी को वेस्टर्न मॉडल पे, ठीक है, नई मॉडर्न आर्मी इसने वहां पे बना ली, ठीक है। तो इस तरीके से केरला भी सेटल। नेक्स्ट हम अगर हम चाहें तो बात कर सकते हैं जाट्स की। जाट की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली क्या बोलता है सुल्तान में, हरियाणा का जाट है क्या, राइट। तो जाट जो है वो बहुत ताकतवर है, इन्होंने ये एग्रीकल्चरलिस्ट जा, जाट है, दिल्ली, मथुरा, आगरा के वाला रीजन जो है ये, है ना। तो उस वाले ऑपरेसिव पॉलिसीज थी काफी ज्यादा औरंगजेब की। औरंगजेब उनका दमन करना ही चाहता था बहुत टाइम से। अब दो लीडर हुए थे इस टाइम पे, चूड़ामन और बदन सिंह, है ना। इन्होंने जाट स्टेट को भरतपुर को बनाया थोड़ा बहुत, है ना। लेकिन सूरजमल, सूरजमल की कहानी जरूर पढ़ना guys. Surajmal is a very brave, was a very brave जो है जाट लीडर था। तो सूरजमल के टाइम पे ना इनकी पावर जेनिथ पे थी। उधर गंगा का जो, गंगा से लेकर चंबल तक पूरा साउथ में आगरा, मथुरा, मेरठ, अलीगढ़ भी इसके साम्राज्य में आने लग गया था, यानी कि इनकी टेरिटरीज में, है ना। बाद में जाट एम्पायर जो था, इनकी टेरिटरी वो कम होनी चली गई। क्यों? क्योंकि सूरजमल की डेथ हो गई थी सेवनटीन सिक्सटीज में, तो इस तरीके से, है ना। तो वहां के फिर जो पेटी जमींदार थे छोटे मोटे, उन्होंने लूट ली और उन्होंने क्या करा, आपस में बांट ली उसको, ठीक इस तरीके से जाट का यहाँ पर हुआ। नेक्स्ट बात करते हैं सिखों की। तो यस, सिख, सिखों की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहला नाम किसका आता है? गुरु गोबिंद सिंह। यस डेफिनेटली, इन्होंने मिलिटेंट सेक्ट बनाया था ताकि डिफेंस कर सके रिलीजन का और लिबर्टी का। बंदा बहादुर ने लीडरशिप ले ली, फिर नादिर शाह का हमला हुआ, अहमद शाह अब्दाली का हुआ। तो उस टाइम पे क्या किया, सिख ने वापस से अपनी अथॉरिटी को क्या कर लिया, रीअसर्ट कर लिया, असर्ट कर लिया, राइट। बारह मिसलें बना दी थी उस टाइम पे, बारह मिसल थी उस टाइम पे, जिस मिसल यानी कि कॉन्फेडरेसी है ना, यानी कि टुकड़े थे इनके, तो मिलके एक सिख साम्राज्य बनता था। तो उसमें से एक सिख थी शुक्र, एक मिसल थी शुक्र चकिया मिसल, मिसल जिसके लीडर थे बेसिकली ये हमारे गुरु गोविंद सिंह के पिताजी, ठीक, रंजीत सिंह के पिताजी। तो क्योंकि रंजीत सिंह जो थे इनका एक स्ट्रॉन्ग किंगडम ऑफ पंजाब बनाने का पूरा क्रेडिट जाता है, ठीक है। मोहन सिंह, बेसिकली मोहन सिंह शुक्र चक्रिया मिसल के लीडर थे, उस, उनके बेटे थे रंजीत सिंह। रंजीत सिंह की हम बात करते हैं तो इनका साम्राज्य भी काफी बड़ा हो गया, सतलज से लेकर झेलम तक हो गया था, है ना। और अमृतसर को इन्होंने बाद में अपनी क्या बना ली, अमृतसर को इन्होंने बाद में अपनी कैपिटल बना ली थी, है ना। एंड अमृतसर की ट्रीटी भी हुई थी ब्रिटिशर्स के साथ रंजीत सिंह ने ना। और सतलज नदी को टेरिटरी मान लिया गया कि ना तो आप इधर आए, आ, ना तो आप इधर आएंगे ना हम उधर आएंगे, इस तरीके से। फिर बाद में ट्रिपल ट्रीटी भी होती है इंग्लिश के साथ और शाह शुजा के साथ भी, मुगल जो बादशाह था, इस तरीके से। तो ये तो इस तरीके से सिख, सिखों का हुआ। नेक्स्ट बात करते हैं मराठास के साथ। मराठास की कहानी कुछ इस तरीके से है कि एक सेकेंड, जो मराठास हैं।
मराठास की कहानी कुछ इस तरीके से है। अब मराठाओं के टाइम पे ऐसा ना, बहुत ही, बहुत ही फॉर्मिडेबल प्रोविंस इन्होंने बनाकर रख दिया था मराठास ने, बड़ा साम्राज्य इन्होंने बना लिया सेंट्रल INDIA में। पेशवा की लीडरशिप में बहुत ही काफी, काफी केपेबल लीडर थे, लीडर्स थे, राइट। तो अब इसमें आता है कि, अ, पहले तो इनको बोला जाता है कि चीफ इनहेरिटर हैं, जो मुगल साम्राज्य गिरा तो अब ये इनहेरिट करेंगे, ठीक है, क्योंकि, अ, काफी जा-, जो इनवाइट भी किया गया था राघोबा जैसे लीडर्स को, है ना। बाद में अहमद शाह अब्दाली ने चैलेंज कर दिया और थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में इनको समेट दिया, है ना, कि इनको मराठास को। तो अब उनसे कभी रिकवर नहीं किया इन लोगों ने, सॉरी I mean जो है क्विकली रिकवर कर लिया और फिर चैलेंज कर दिया ईस्ट INDIA कंपनी को। जब मराठा में यही कैपेबिलिटी जबरदस्त मानी गई थी कि जो है रिकवर बड़ा जल्दी कर लेते थे। हालाँकि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत बड़ा खूंखार युद्ध हुआ था, है ना, लेकिन उसके बाद भी रिकवर किए और ईस्ट INDIA कंपनी को अच्छा खासा चैलेंज दिया। अब यहाँ ध्यान दो नीचे रोहिलाखंड पे, रोहिलाखंड और फर्रुखाबाद की जब बात करते हैं तो देखो उस टाइम पे क्या चल रहा था कि, जब अफगानिस्तान से इन्वेजन हो रहे थे, नादिर शाह जैसे लोग आ रहे थे, तो उस टाइम पे माइग्रेशन भी तो होगा ना, काफी ज्यादा डेफिनेटली होगा, है ना। तो उस टाइम पे इतना पॉलिटिकल और इकोनॉमिक टर्मोइल हो गया। यहाँ पर एक बंदा आया अली मोहम्मद करके, अली मोहम्मद खा करके। अब देखो इस बंदे की एक बात बताऊँगा आपको अभी आगे चल के, लेकिन पहले उसके पहले सुन लो। ये रोहिलाखंड इसने बसाया था, रोहिलाखंड इसने बसाया। ये रोहिलाखंड वही कुमाऊं हिमालय वाला रीजन है, गंगा के ऊपर वाला, है ना। अब इसकी जगह हम बात करते हैं, रोहिलाखंड नादिर शाह इसको यहाँ पे छोड़ के गया था। नादिर शाह का एक गुलाम था ये बेसिकली, तो लेकिन इसने क्या किया, इसने अपना ही साम्राज्य बना लिया रोहिलाखंड करके, राइट। तो अब इस, इसकी इतनी पिटाई लगी है ना, पूरे हिंदुस्तान में कोई नहीं पिटा रोहिला, ये जितना रोहिला, ये रोहिलाखंड का ये जनाब पिटा है अली मोहम्मद, इसको बहुत मारा गया है। इसको मैं बताऊँ, जाटों ने मारा, इसको अवध के रूलर ने मारा, मराठाओं ने मारा, ब्रिटिशर्स ने मारा, है ना, अफगान ने भी पिटाई की इसकी। तो बाद में क्या हुआ कि इसने इतनी, इतनी मदद चाहिए, नादिर शाह को वापस बुलाया कि मराठाओं को ठिकाने लगाता है इस तरीके से। फिर वो नादिर शाह आता भी है, है ना, अहमद शाह अब्दाली भी आता फिर। तो, तो इसका ये था भाई, है ना। अब ये हमारे बेसिकली, अ, इस लेसन में हमने क्या डिस्कस किया कि किस तरीके से ये जो साम्राज्य थे वो मुगल एम्पायर से तोड़ चुके थे, भाग चुके थे यहाँ से, भैया हम तो जा रहे हैं और मुगल बादशाह यहाँ पे रोक रहा है, है ना, लेकिन रुकेंगे नहीं हम। हाँ, हालाँकि ये भी बात <clears throat> हम मानते हैं कि ये जो रीजनल स्टेट थे इतने, इतने वो नहीं थे, इतने क्या बोलते हैं उनको, इतने ताकतवर नहीं थे, इनकी लिमिटेशंस थी, है ना। एक sound financial administrative military organisations नहीं बना पाए, है ना, इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी। मुगल एम्पायर को चैलेंज तो कर दिया, अब बाद में उसको स्टेबल करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग इनफ सेंट्रल अथॉरिटी चाहिए थी अगेंस्ट द यूरोपियन जो आक्रांता थे, ब्रिटिशर्स मान लीजिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो, है ना। तो ऑल INDIA लेवल पे यहाँ पर इसको, अ, काफी ज्यादा क्राइसिस हो गया। फिर जागीरदारी में दिक्कत आने लगी, इसने इंटेंसिफाई कर दिया जो कि इनकम थी, और बेसिकली एग्रीकल्चर से रिलेटेड इनकम की अगर हम बात करें वो तो बुरी तरह गिरी, है ना, खजाने खाली हो गए इन सबके।
बहुत से आ, हम बोलते हैं क्रेडिटर्स डेटर्स बढ़ गए इतने लोगों के, है ना, कि इतने कर्जे में हो गए हर कोई, एग्रीकल्चरलिस्ट मोस्ट स्पेसिफिकली जो कि मोस्ट सफर किए हैं। इंटरनल ट्रेड हुआ, फॉरेन ट्रेड हुआ, ये सब इतने डिसरप्शन पे चले गए इन सब चीजों के होने के बाद। संभला नहीं बेसिकली इनसे एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी के ना होने के कारण। क्वालिटी बिगड़ चुकी थी रीजनल कैरेक्टर के जो थे ये, है ना, कोलैबोरेटिव सपोर्ट नहीं कर पा रहे थे जमींदार, मर्चेंट, लोकल नोबल्स को, चीफ्टेंस को, इन सबको। तो इस तरीके की लिमिटेड लिमिटेशंस और नेचर था बेसिकली इन रीजनल किंगडम्स का, है ना। अच्छा, अगले लेसन में ना मैं आपको पता है क्या बताऊंगा, अगले लेसन में मैं आपको बताऊंगा कि बेसिकली जब मुगल्स के मुगल्स का डिक्लाइन हुआ तो उस टाइम पे, और जब ब्रिटिशर्स भारत में आ रहे थे, इंग्लिश जब आ रहे थे, तो सोशो इकोनॉमिक कंडीशन क्या रही थी, उन सब के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे, राइट। लेकिन उसके पहले मैंने यहाँ पे एक जो है पूरा समरी टाइप बना करके डाल दिया कि किस तरीके से मुगल साम्राज्य का पतन हुआ और अंग्रेजों के लिए एक फाउंडेशन बना यहाँ पर INDIA में आने का, और फेवरेबल कंडीशन, जैसे कि पर्सनल डेस्पोटिज्म, ये एक कारण था। Absence of definitive law of succession नहीं था, तभी तो हर मुगल बादशाह अपना जो है वो उसको law of war of succession लड़ना पड़ा। फिर हम बात करते हैं कि जो वीक रूलर्स थे, है ना, डीजनरेशन हो गया नॉबेलिटी का, उसका डेटरेशन हो गया आर्मी का, आर्मी खत्म हो गई, और अंपायर इतना बड़ा था कि और वीक रूलर थे, है ना, वीक सेंटर था इतना। औरंगजेब की रिलीजियस पॉलिसी और दक्कन पॉलिसी इसने बर्बाद कर दिया सब कुछ। और दूसरा interference of East India Company and the European, ये तो था final blow to the fall और decline of the Mughal empire, है ना। तो इस तरीके से मैंने क्या बताया, अगले चरण देखेंगे कि किस तरीके से सोशल इकोनॉमिक पॉलिसीज रही और सोशल पॉलिसी बेसिकली कंडीशंस रही थी उस टाइम पे, है ना। सोने की चिड़िया INDIA को बोला जाता था, किस तरीके से अंग्रेजों ने अब खाना स्टार्ट किया, यहाँ से स्टार्ट होता है वो सोने की चिड़िया वाला कॉन्सेप्ट, है ना। तो रीजनल किंगडम्स हमने यहाँ पे देखे थे, हैदराबाद की हमने बात करी, अवध की बात करी, राइट, उसके बाद बंगाल की बात करी, राजपूत की बात करी, मैसूर की बात करी, हैदर अली, टीपू सुल्तान, केरला की बात करी, मार्तंड वर्मा, जाट्स, उसके बाद सिख की बात करी, गुरु गोविंद सिंह एंड गुरु, फिर बाद में रंजीत सिंह, मराठास की बात करी हमने, मराठा पेशवा, रोहिला खंड और फर्रुखाबाद की हमने बात करी, ठीक है। ठीक है, तो मैं देखो कुछ अलग नहीं पढ़ा रहा हूँ, पहले आपको ये इस तरीके से कहानी सुना दे रहा हूँ, उसके बाद नोट्स से कंप्लीट करा दे रहा हूँ, तो ये मुझे अच्छा लगा, ठीक है। ये वाला जो अप्रोच लेकर के चलते हैं तो काफी कुछ यहाँ पर आपको सीखने को समझने को मिलेगा। और अगर कोई और आपको चेंजेस करवाना है तो अभी मुझे बता देना, जो ताकि आने वाले लेसन में उसको इंप्रूवमेंट कराने की मैं कोशिश कर सकूं। तो मिलते हैं अगले लेसन, जब तक के लिए stay tuned and have a nice day.